दोस्टों नमस्कार महरास्ट के मुख्य मंतरी उद्धव ठाकरे ने एक बार फिर से नार्कोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो पर निशाना साधा है उद्धव ठाकरे ने एंसीवी पर तंज कस्तिवे कहा है कि महरास्ट पुलिस ने हीरोईन यानी की अबनेत्री नहीं हेरोईन यानी की ड्रग्स पकड़ी है इसलिए उसे पब्लिसिटी नहीं मिली दरसल महारास्ट्र पुलिस ने हाली में 25 करोड रुपे की ड्रग्स पकड़ी है उद्धव नहीं ये बयान शुक्रबार को मुंबई पुने और नाकपूर में अत्या धुनेक फॉरेंसिक लैब के उद्गाटन के मौके पर दिया था उद्धव का ये बयान दोस्तों उस दिन आया है जब बॉलिवोड स्टार शारुक खान के बेटे आरेन खाम से जोड़े ड्रग्स के केस में एक्ट्रेस अनन्या पांडे से भी पुछताच की गई अपने बयान में उद्धव ठाकरे ने कहा कि इन दोनों सिर्फ एक बात हो रही है ड्रग्स ड्रग्स और ड्रग्स दशेरा रैली के दोरान भी मैंने कहा था कि एसी तजवीर बनाई जा रही है कि पूरे दुनिया की ड्रग्स की खपत महारास्टर में है ऐसा कहना है ठाकरे का ठाकरे ने आगे कहा इसे सिर्फ बिशेस टीम यानि की नार्कोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो पकड़ सकती है लेकिन ऐसा नहीं है उद्दव ने आगे कहा कि हमारी मुंबई महारास्टर की पुलिस ने चार दिन में पिछले 25 करोड रुपे की ड्रग्स पकड़ी है उन्होंने हीरोईन नहीं है इसलिए उन्हें पब्लिसिटी नहीं मिली लेकिन उन्होंने हमें गर्व महसूस करवाया है यहां तक की कोई उनका नाम तक नहीं जानता उद्दव ठाकरे ने दिली वाल से पाटल से का है कि हमें इनका सम्मान करना चाहिए महारास्टर पुलिस बल मजबूत कुशल और हम अपरादियों के प्रती कोई नर्मी नहीं दिखाते हैं और हम उनसे कड़ाई से निपटत नार्कोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो की इतनी जादा वावाही क्यों हो रही है पूरे देश में जो की एनसीबी के जॉर्नल डिरेक्टर है समीर वानखेड़े आखिरकार पूरे देश से उन्हें तारीफें इतनी क्यों मिल रही हैं लोग जो है उनका काम सराह क्यों रहे हैं क क्यों नहीं मुंबई पुलिस की तारीफ की जा रही तो इस बज़े से जो महरास्टर के मुख्यमंत्री हैं उद्दफ ठाकरे उन्हें बहुत ज्यादा दिक्कत हो रही है और उनका कहना है कि 25 करोड रुपे का ड्रग्स मुंबई की महरास्टर की पुलिस ने पकड़ा है लेक हीरोईन को ग्रफतार किया है ना कि हैरोईन को ड्रग्स तो बरामद हुआ है इसलिए तो हीरोईन को लेकर चर्चा चल रही है लेकिन महरास्टर के मुख्यमंत्रियों दफ ठाकरे को इस बात से परिशानी हो रही है कि आखरकार क्रेडिट सेंटरल इन्वेस्टिगेटिव इजेंसी को कैसे मिल रहा है उनकी पुलिस को क्यों नहीं मिल रहा है उने क्यों नहीं मिल रहा है मारास्टर सरकार की कोई तारीफ क्यों नहीं कर रहा है तारीफ कहां से करेगा ठाकरेजी क्योंकि आप और आपके नेता लगातार जो ड्रग्स के मामले हैं शारुक खान की ब और MCB के उपर की जहां पर चापे मारी की गई वहां से तो कुछ बरामाद हुआ ही नहीं तो फिर ऐसे मैं आपकी पुलिस की या फिर आपकी वावाई कैसे होगी आपकी तो क्रिटेसिजम होगी क्योंकि आप लगातार इंवेस्टिगेटिव एजनसी के उपर ही सवाल उठा जो की समीरवानखेड़े जी अपनी जान जोखिमम में डाल कर जो हैं उन्होंने लगातार छापे मारी की और आरेनभ खान को गरफतार किया क्या आपकी पुलिस में अतनी हम्मत थी कि वो कर आरेन खान को ग्रफतार कर लें क्योंकि वो शारुक खान के बेटें नहीं करते तो इसी लिए आपकी पुलिस ने 25 करोड रुपय का जो है ड्रग्स बरामत किया होगा वो सराहनी है लेकिन अगर एक सेंट्रल इंवेस्टिगेटिव एजेंसी ने एक बड़ी हस्ती को धरद क्योंकि आपकी जो पुलिस है वो तो बॉलिवोड वालों को कभी ग्रफतार करेगी नहीं बल्कि उनने डिफेंड करती हुई दिखाई देगी तो समीर वानकेड़े को लेकर एंसीबी को लेकर बुरी तरीके से दोस्तों तिलमलाई हुई है महारास्ट की उद्धवठाकरे सरकार और खुद मुख्यमंत्री उद्धवठा करें इस पर जो भी आपकी राय है जो तंज कसा है मुख्यमंत्री उद्धवठाकरे निन नार्कोटिक्स कंट्रोल व्यूरो के उपर की उड़ोंने हैरोइन नहीं हीरोइन गरफतार करी है इसलिए यह धिंडोरा पीटा जा रहा है इस पर आपका जो भी पॉइंट ओव व्यू है मुझे कॉमेंट सेक्शन में जरू लिख बताएं इस वीडियो में इतना ही जल्द बलूँगा किसी दूसरे अपडेट के साथ में तब तक लिए धनवाद अगर आप लोग चैनल पर नाए है तो प्लीज चैनल को सब सबस्क्राइब करें और साथ अपनी बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो लेकर हूं तो सबसे पहले नौडिफिकेशन आपको मिलें